स्वागत है हकीम साहब।
धन्यवाद, शुक्रिया।
हकीम साहब, अगर मैं बात करूं यहाँ पे थायराइड को लेके, एक तो थायराइड होने के कारण क्या होते हैं, क्योंकि व्यक्ति समझ नहीं पाता है कि एकदम से वो पतला क्यों हो रहा है और एकदम से वो मोटा क्यों हो रहा है, और थायराइड से बचने के लिए नुस्खे क्या कुछ हो सकते हैं।
देखिए, थायराइड के ग्लैंड्स होते हैं और वो हमारे यहाँ गले में होते हैं।
हम्म। हम्म।
आपने देखा होगा कि कुछ लोगों के का गला फूल भी जाता है, यहाँ से बड़ा हो जाता है।
हम्म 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 हम्म।
तो ये जो चीज़ इन्हें एक लिमिट में रिलीज़ करनी चाहिए, उससे कम या ज़्यादा करने लगते हैं।
हम्म। जी।
तो इसी को आसान ज़बान में थायराइड कहते हैं। अब इसके लिए बहुत इलाज हैं, बहुत दवाइयाँ हैं, ज़िंदगी भर खाने की भी दवाइयाँ हैं और कुछ दिन खाने के लिए भी दवाइयाँ हैं। यूनानी इस रोग में अच्छा काम करती है। अगर किसी को थायराइड है तो यूनानी से आप इलाज कराएं तो फ़ायदा होना मुमकिन है।
चलिए, इसी के साथ पहले कॉलर हैं, बात कर लेते हैं। शुभम है हरियाणा से, स्वागत है आपका।
हाँ जी नमस्कार मैडम जी।
जी नमस्कार।
आदा
हाँ जी आदाब डॉक्टर साहब जी।
आदावर साहब, बताइए क्या सवाल है,
डॉक्टर साहब मेरे को पाँच महीने हो गए हैं डॉक्टर साहब, मेरे को पेट में दिक्कत हो रही है।
क्या होता है,
डॉक्टर साहब मैंने थोड़ा वेट भी उठाया था, उसके बाद मैंने अल्ट्रासाउंड कराया, मेरे आंतों पे स्वेलिंग बताई है कि आपके आंतों पे सोई आ चुकी है, और उसकी इंग्लिश दवाई चलाई थी लेकिन उससे मेरे को कोई फर्क नहीं पड़ा है।
क्या उम्र है आपकी?
डॉक्टर साहब मेरी उम्र पच्चीस वर्ष है।
अच्छा, तकलीफ होती क्या है आपको ये बताइए।
सर पेट में तकलीफ होती है, खिंचाव होता है पेट में और नाभि से ऊपर भारी भारी रहता है। मैं कुछ हैवी चीज़ नहीं खा सकता, जैसे कि रोटी कुछ भी मतलब कि हैवी, वो मैं खा नहीं सकता हूँ, वो ऊपर ही रखा रहता है।
ठीक है। अच्छा देखिए, आप ऐसे बिल्कुल सीधे खड़े हो जाइए और अपने पैर ऐसे जोड़ लीजिए, बार बिल्कुल साथ में ऐसे रखें, पैर खड़े होकर सीधे, पैर बिल्कुल बराबर बराबर रखें और घुटने भी ऐसे रखें, बगैर घुटने मोड़े आप अपने पैर छूने की कोशिश करिए, दिन में कम से कम पाँच बार बगैर घुटने मोड़े आप अपने पैर छूने की कोशिश कीजिए पाँच बार। और एक आता है देखिए, एक आता है बेल का मुरब्बा, वो ले लीजिए, बेल का मुरब्बा, और वो एक पीस उसका, ये पीसेस में होता है, सुबह खाली पेट खाया करें एक पीस। और एक आता है अरंडी का तेल, जिसे कैस्ट्रॉल ऑयल कहते हैं, मेडिकल स्टोर पर मिलता है। इसका एक चम्मच सुबह, एक चम्मच शाम पिया करें, छोटा चाय का चम्मच। और गर्म पानी इस पिएं इसके बाद, खूब गर्म गर्म पानी, तो इससे आपको फ़ायदा होना मुमकिन है।
जी, यूपी से हैं गोविंदा जी, स्वागत है आपका।
हेलो हाँ नमस्कार।
जी
आदाब जी,
हेलो।
बोलिए, सवाल कर लीजिए।
अरे क्योंकि वज़न कम करने के लिए और पैर में यूरिक एसिड है तलुए के नीचे बढ़ जाता है, दर्द होता है।
आपकी उम्र क्या है?
उनतीस साल।
तो देखिए, यूरिक एसिड की एक अच्छी दवा मैं आपको बताता हूँ, रॉ मटेरियल है सारे। ये अलसी आती है, अलसी ये ले लें, दो चार सौ ग्राम लेके हल्का सा भून के पाउडर बना लें, और ये अलसी एक चम्मच खाएं। और एक ले लें नमक जैतून। नमक जैतून एक नमक जैसा दिखने वाला एक पदार्थ है जो नमकीन नहीं होता, ये असली लें। एक चम्मच अलसी और एक चुटकी उसमें नमक जैतून मिला के रोज़ाना एक बार या दो बार खा लिया करें, आपको फ़ायदा होना मुमकिन है।
तो आपको फ़ायदा गोविंदा जी ज़रूर हो जाएगा। बहुत छोटा सा नुस्खा है जो हकीम साहब से आपने यहाँ पे जाना है, तो आप जल्दी से इसका सेवन कीजिएगा। अपनी फीडबैक कॉल के ज़रिए ज़रूर बताइएगा कि आपको कितना आराम मिला है। दर्शकों, सब्र अगर आप लोग रख सकते हैं, सब्र के साथ आप लोग कोई भी नुस्खे अपनाते हैं या यूनानी उपचार लेते हैं तो आप किसी भी रोग से मुक्ति पा सकते हैं। कार्यक्रम लाइव है, लाइव आप लोग हकीम साहब से बात कर सकते हैं नंबर्स पे कॉल करके जो आपके सामने आपकी टीवी स्क्रीन पे। बात अगले कॉलर से, स्वागत है आपका। हेलो, हेलो
हेलो।
अनिकेत, कहाँ से बात कर रहे हैं?
मैम हम बिहार सेमरा से बात कर रहे हैं।
आपका सवाल क्या है?
मैम डिनाई हो गया है उसी के बारे में डॉक्टर साहब का भक्ति साधना देखे हैं। उसी के बारे में थोड़ा देखना था।
क्या परेशानी हो गई है?
डिनाई हो गया है।
जी, आपको क्या प्रॉब्लम होती है आप ये बताइए।
डिनाय हो गया है, यही प्रॉब्लम है।
आपकी ना ये वाली बात हमें समझ में नहीं आ पा रही है, आप थोड़ा ठीक से बताइए।
खुजली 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 हो गया है।
खुजली होती है
जी।
शरीर में?
जी जी।
अच्छा, पता नहीं, देखिए आपने पूछ लिया, मैं तो बड़ा अजीब सा लग रहा था कि कौन सी बीमारी आई है नई। अच्छा देखिए, एक आता है नमक जैतून, जैतून का नमक, ये असली ले लें और दो चुटकी रोज़ाना पानी में मिलाकर एक बार पी लिया करें, आपकी खुजली का ठीक होना मुमकिन है।
तो मुमकिन सब कुछ है दर्शकों, जब आप लोग विश्वास रखते हैं अपने ऊपर और हिम्मत करते हैं खुद से कि हमें अब ये नुस्खे अपनाने हैं, हमें तो सेहतमंद बनना है। अपना कीमती वक्त निकाल के हकीम साहब आप सभी के साथ जुड़े हुए हैं। अगर आप लोग लाइव उनसे बात करना चाहते हैं, घरेलू नुस्खे जानना चाहते हैं, तो इन नंबर्स पे आप कॉल कर सकते हैं जो आपके सामने दिखाए जा रहे हैं। हरियाणा से हैं रचना जी, स्वागत है आपका। हेलो
हेलो हेलो
जी, प्रश्न कर लीजिए।
जी जी। मेरे को एलर्जी हो रही है मेरे फेस ही फेस में।
एलर्जी हो रही है कहाँ पे?
फेस पे है।
क्या होता है, दाने निकल आते हैं?
वो थोड़ा सा जैसे सर्दी हो या गर्मी हो बहुत ज़्यादा ना तो मेरे फेस पे पूरा लाल हो जाता है गाल।
अच्छा ठीक है, आपकी उम्र क्या है?
और मेरी उम्र है थर्टी सिक्स।
जी,
दाने भी।
ठीक।
दाने भी निकलते हैं जी।
और देखिए, सर्दी में किसी को भी ज़्यादा सर्दी में मॉइस्चराइज़र तो लगाना तकरीबन तय है। आ, हमारी भी त्वचा ऐसी होती है तो मॉइस्चराइज़र लगाते हैं, वो तो आप खैर लगाती ही होंगी। अगर ये इसके आगे की बात है और दाने निकलते हैं और एलर्जी हो जाती है, ज़्यादा हो जाती है, तो फिर आप गोंद मोरिंगा सफ़ेद लें और एक ग्राम या आधा ग्राम पानी में मिलाकर या नारियल पानी में मिलाकर रोज़ एक बार ले लिया करें, आपको फ़ायदा होना मुमकिन है।
जी, अगले कॉलर हैं शिव हमारे साथ दिल्ली से, स्वागत है आपका।
नमस्कार बहन जी।
जी नमस्कार, बताइए सर आपका सवाल क्या है?
बहन जी नमक कलौंजी क्या काम आता है? आपके यहाँ से नमक कलौंजी आया था मेरे कब्ज है बहुत ज़्यादा।
ठीक।
ठीक है जी।
हाँ, दो चुटकी, ये चुटकी कहते हैं हम इन्हें, इसे दो चुटकी या आधा ग्राम एक गिलास पानी में मिलाएं और पी लिया करें इसे रोज़ाना। एक बार या दो बार, बस। पहले एक बार शुरू करें और ये तेज़ी से फ़ायदा करता है और ये ख़त्म होने तक आपको फ़ायदा होना मुमकिन है।
जी।